Hey friends, welcome to Exam Partner channel. मैं हूं आपका Exam Partner प्रवीण सिंह राजपुरोहित और आज अपन देखने वाले हैं differential equation reducible to V S form by using substitution. ठीक है, तो इससे पहले अपन ने क्या देखा था, नॉर्मल वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, कि आपको वहां पे क्वेश्चन किस तरीके से आता है और आपको वहां पे उन क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है, वो मैंने दो वीडियो बनाए हुए हैं चैनल पे, उसका मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। ठीक है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो जाके एक बार देख लो और अपना कॉन्सेप्ट पूरा अच्छी तरीके से क्लियर कर लो कि वीएस फॉर्म वाले क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है। ठीक, अब आते हैं इस टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है differential equation reducible to V S form by using substitution. यानी आपको यहाँ पे क्या होगा कि एक differential equation गिवन होगा, ठीक है, उसको आपको क्या करना है, वीएस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, लेकिन किसके हेल्प से, बाय सब्स्टिट्यूशन। यानी आपको कुछ आपको पुट करना पड़ेगा ताकि वो जो आपका इक्वेशन है differential equation वो आपका वीएस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए और उसके बाद में अगेन आपका जो वीएस फॉर्म का जो प्रोसीजर है वही आपको अगेन फॉलो करना है। ठीक, अब वो कैसे करेंगे देखते हैं यहाँ पे। सबसे पहले तो अपन आज का वीडियो शुरू करते हैं। नाउ पहला आपका यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन होगा लीनियर सब्स्टिट्यूशन, मतलब क्या, dy by dx equals to f of a x plus b y plus c. Now आपका लीनियर सब्स्टिट्यूशन कब यूज होगा वहां पे, जब आपको वहां पे कोई अगर मान लो कोई फंक्शन आपको गिवन है साइन एक्स कॉस वाई वगैरह इस टर्म में, तो वहां पे आपको क्या करना है, a x plus b y plus c equals to u, यानी इस पूरे जो आपका फंक्शन के अंदर जो पार्ट होगा उसको आपको पूरा क्या करना है, you put कर देना है। ठीक है, ये क्या हुआ आपका लीनियर सब्स्टिट्यूशन। आते हैं सेकंड में क्वोशेंट सब्स्टिट्यूशन, मतलब क्या, dy by d x equals to, मान लो अगर आपको फंक्शन जो है अगर आपको y upon x किया, अगर आपको y और x के टर्म में ही सिर्फ गिवन है तो वहां पे आपको y upon x equals to u put करना है। मतलब जो भी आपके फंक्शन के अंदर जो भी आपका वेरिएबल होगा उन सबको आपको, या जो फंक्शन होंगे उन सबको आपको यहाँ पे u put कर देना है। और इसके अंदर फंक्शन के अंदर जो भी वेरिएबल्स है a x plus b y plus c, जो पूरा पार्ट होगा फंक्शन के अंदर का उसको आपको you put करना है। ठीक है, अब ये कैसे पुट करना है और इनको किस तरीके से सॉल्व करना है वो मैं आपको समझाता हूं विद the help of एक क्वेश्चन। ठीक है, तो पहला आपका क्वेश्चन है यहाँ पे, solve dy by dx equals to sine x plus y plus cos x plus y। ठीक, अब अगेन आपको देखो यहाँ पे एक differential equation गिवन है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे आपका जो यहाँ पे आपको dy by dx यानी डिफरेंशिएट वाला जो फंक्शन है वो आपको ऑलरेडी इक्वेशन गिवन है, मतलब हमारा क्या हुआ एक differential equation. ठीक है, नाउ अब आपको यहाँ पे साइन और कॉस के टर्म में गिवन है, राइट। तो आपको मैंने यहाँ पे बताया था कि लीनियर सब्स्टिट्यूशन में क्या करना है, जब भी आपको साइन और एक्स वाला पार्ट गिवन होगा तो उसको पूरे को आपको you put कर देना है। ठीक है, तो देखो किसको, फंक्शन के अंदर जो पार्ट है उसको, तो देखो sine x plus y cos x plus y, sine और कॉस मेरा क्या होगा फंक्शन, उसके अंदर पार्ट क्या है x plus y x plus y। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, put x plus y equals to u। ठीक है, अब जो मैंने x plus y equals to u मैंने पुट किया है इसको मैं क्या करूंगा, डिफरेंशिएट करूंगा with respect to d of x। ठीक है, क्यों, क्योंकि मेरा यहाँ पे जो एक मेन इक्वेशन है उसमें मेरा यहाँ पे डेरिवेटिव किससे हो रहा है, x से हो रहा है, समझ में आया, इसीलिए तो यहाँ पे आ जाएगा अपना x का आ जाएगा डेरिवेटिव वन प्लस y का हो जाएगा dy by d x equals to u आ जाएगा अपना du by D x. समझ में आया, ठीक है। नाउ अब मुझे बताओ, अब मैंने यहाँ पे x plus y equals to u लिया, मुझे आंसर मिला one plus dy by d x equals to d u by d x. अब मैं क्या करूंगा, जो मैंने पुट किया है उनको उठा के मैं मेन इक्वेशन में पुट करूंगा। तो कैसे पुट होगा, dy by D x का वैल्यू क्या होगा, यहां से निकलेगा dy by d x equal to क्या हो जाएगा, d u upon d x, ये वन आ जाएगा इस साइड, तो d u upon d x minus one हो जाएगा, ठीक है। तो देखो dy by D x के बदले आ जाएगा मेरा d u upon d x. अब ये जो मेरा माइनस वन था यहाँ पर, इसको उठा के मैंने क्या किया, इस साइड में पुट कर दिया, तो मेरा माइनस वन क्या हो गया, अगेन प्लस वन बन गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली लिखा है, आप अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। साइन एक्स प्लस वाई, तो मेरा साइन एक्स प्लस वाई क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई मैंने क्या लिया, यू लिया हुआ है, तो ये हो जाएगा sine u plus cos u. तो मुझे यहाँ पे इक्वेशन मिलेगी d u by d x equals to one plus sine u plus cos u. हुआ क्लियर अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करें अपन, इसको सॉल्व करते हैं। नाउ अब यहाँ पे इसको अपन क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। कैसे, सबसे पहले अपने क्या करना है यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे मेरा ये क्या हो गया, इसमें वीएस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। लेकिन सॉरी यहाँ पे भी मेरा कन्वर्ट नहीं हुआ, अब इसको हमको कन्वर्ट करना है। कैसे कन्वर्ट होगा, देखो d u upon d x है equals to one plus sine u plus cos u है। तो अगर आप राइट में देखोगे यहाँ पे ये भी मेरा you term है, ये भी मेरा you term है, यानी यहाँ पे क्या है, यू यहाँ पर है। अगर मैं इसको उठा के इसके नीचे लेके आ जाऊं और dx को अगर मैं यहाँ लेके आ जाऊं तो u और u वाले मेरे टर्म साथ में आ जाएंगे। हुआ क्लियर, कैसे, तो देखो d u upon one plus sine u plus cos u, one plus sine u plus cos u, और ये dx मेरा आ जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा मेरा वन डी एक्स और d u upon one plus cos u plus sine u, तो u के नीचे u आ गया और x वाला जो मेरा कांस्टेंट के साथ में आ गया। तो मेरे यहाँ पे क्या हो गया, वेरिएबल सेपरेट हो गया अच्छे से। ना जैसे मेरे यहाँ पे वेरिएबल सेपरेट हो जाएंगे, मुझे उनको क्या करना है, इंटीग्रेट कर देना है। तो यहाँ पे इंटीग्रेट कैसे होगा, ये आ गया बोथ साइड इंटीग्रेशन। अब नॉर्मल क्या करूंगा मैं, अब इसको मुझे सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व किया मैंने यहाँ पे, देखो d u upon one plus cos u plus sine u equals to integration one d x. तो वन का इंटीग्रेशन क्या होगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स में, एक्स हो जाएगा, प्लस आ जाएगा मेरा सी, जो मेरा हमेशा इंटीग्रेशन में कांस्टेंट आता है, ठीक है। Now one plus cos u का फॉर्मूला है two cos square u by two. Now ये आपका एक ये ट्रिग्नोमेट्री का एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है जो मैंने यहाँ पे यूज किया हुआ है, ठीक है। तो वन प्लस कॉस यू मेरा बनेगा two into cos square u by two plus sine u को मैं लिखूंगा स्टैंडर्ड फॉर्मूले के हिसाब से two sine u by two into cos u by two. Now ये सब अपन ने एम वन में पढ़ा हुआ है और ये जो फॉर्मूलेज है ये सारे आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी थे, तो आपको ये सब ध्यान में होगा अच्छे से, मैं ये आपको अज्यूम करके चल रहा हूँ। तो वन प्लस कॉस यू आ गया मेरा two cos square u by two plus two sine u by two into cos u by two. अब मैं क्या करूंगा यहाँ पे, अब इतना तो मैंने पुट कर दिया लेकिन मेरा सोल्यूशन निकला नहीं, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा अगेन, अब मैं यहाँ पे क्या चेक करता हूं कि अगर मैं two cos square u by two से डिवाइड करता हूं ऊपर नीचे सब जगह, तो यहाँ पे मेरी इक्वेशन क्या बनेगी, चलो देखते हैं कैसे।
Now मैंने यहाँ पे क्या किया, dividing dividing by two cos square u by two through throughout पूरा आपके इक्वेशन से, ठीक है। तो अब जैसे आप यहाँ पे इसको इक्वेशन में आप डिवाइड बाय करोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, d u by two cos square u by two, और पूरे इक्वेशन में डिवाइड हो जाएगा two cos square u by two equals to x plus c. समझ में अच्छे से, ठीक है। Now d u upon two cos square u by two मेरा एज it is रहेगा। नाउ जब मैं नीचे वाले पार्ट को डिवाइड करूंगा तो देखोगे अगर मैं इसको सेपरेट करता हूं यहां से तो two cos square u by two upon two cos square u by two, ये मेरा कैंसिल होकर क्या मिलेगा, वन मिल जाएगा। तो बीच में आ गया प्लस। अब नाउ ये टू से ये टू गया, cos square u by two से यहां से कॉस you by two, एक कॉस you by two, एक कॉस you by two गया, तो sine u by two upon क्या बचेगा, कॉस you by two, मेरा हो जाएगा टेन you by two. तो एंड में मुझे आंसर क्या मिलेगा, integration d u upon two cos square u by two upon one plus tan u by two, ये प्लस एक्स बन जाएगा यहाँ पे आके minus x equals to c. हुआ क्लियर अच्छे से? नहीं हुआ तो एक बार आप इस स्टेप को अगर आप अच्छे से लिख के करोगे तो आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। Now one upon two cos square u by two क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा यहाँ पे क्या, one upon two sec square u by two, one upon cos क्या होता है, सेक होता है, तो वन बाई टू मेरा एज it is आया, और one upon cos square u by u by two क्या हो गया, sec square u by two into d u upon one plus tan u by two minus x equal to c. मैंने अभी सिर्फ जो मेरा न्यूमरेटर पार्ट है उसको मैंने सिर्फ कॉस से सेक में चेंज किया और कुछ नहीं किया, ठीक है। अब अब मेरा यहाँ पे सोल्यूशन निकल चुका है, कैसे निकला है यहाँ पे देखो, one plus tan u by two का अगर मैं सॉल्व करता हूं, इसको मैं अगर लेट टी पुट करता हूं और इसको मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं तो देखो टेन you by two का मुझे आंसर मिलता है derivative, that is your one by two sec square u by two मुझे आंसर मिलेगा। अगर मैं one plus tan u by two को टी पुट करता हूं और उसको डिफ्रेंशिएट करता हूं तो वन का हो जाएगा जीरो और टेन you by two का आंसर आ जाएगा मुझे one upon two sec square u by two. तो जैसे मैं यहाँ पे पुट करके आंसर निकालूंगा तो मुझे आंसर मिलेगा log of one plus tan u by two minus x equal to c. अब ये कैसे सॉल्व होता है ये आपका काम है, आपको किस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपको जब इसको आप टी पुट करो, ठीक है, वही सेम थिंग यहाँ पे जब आप निकालोगे यहाँ पे तो इसका आंसर आ जाएगा। ये हुआ क्लियर अच्छे से, आपको सिर्फ ये निकालना है सोल्यूशन और कुछ नहीं करना। तो आपको आंसर मिलेगा log of one plus tan u by two minus x equal to c. This is my general solution of differential equation, जो भी आपको यहाँ पे क्वेश्चन गिवन था ये वाला पार्ट, ठीक है। तो यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे आपको जो differential equation को वीएस फॉर्म में कैसे रिड्यूस करना है ये आपको मेथड पूरा मैंने अच्छे तरीके से बता दिया, ठीक है। तो thank you so much video देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, सब्सक्राइब कर दो। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना भूलना मत और बेल आइकन प्रेस करना भूलना मत, क्योंकि आगे बहुत सारे वीडियो जो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स टू के आने वाले हैं। Thank you so much, have a nice day.